Hello everyone, welcome back to my channel Literature Library. तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है the red wheelbarrow by William Carlos Williams. ये एक बहुत ही famous 20th century American poem है। इस पोएम को 1923 में बिना किसी टाइटल के साथ as a number spring and all में पब्लिश करवाया गया था। ये एक 16 वर्ड्स का एक बहुत ही छोटा पोएम है जिसको 8 शॉर्ट लाइंस में डिवाइड किया गया है। इसका अगर हम लोग टेक्सचुअल मीनिंग देखने जाए तो ये बहुत ही इजी पोएम है। पोएट ने इसको बहुत ही इजी लैंग्वेज में लिखा है, पर हम जब इसके अंदर की बात को समझने जाएंगे ये बहुत ही कंफ्यूजिंग पोएम है। मतलब हमें इस पोएम से ये नहीं पता चलेगा कि पोएट ने इस पोएम को किस रीज़न के वजह से लिखा है। तो दोस्तों, ये तो हो गया पोएम के बारे में। अब चलिए पोएट के बारे में थोड़ा कुछ जानते हैं। विलियम कार्लोस विलियम्स एक अमेरिकन पोएट थे और बाय प्रोफेशन एक डॉक्टर थे। इनका बर्थ हुआ था 1883 में और डेथ हुआ था 1963 में। तो पोएट का ये पोएम लिखने के पीछे का रीज़न ये बताया जाता है कि विलियम कार्लोस विलियम्स जो एक डॉक्टर थे वो एक दिन अपने किसी पेशेंट से मिलने गए थे। वो पेशेंट जो थी वो एक लड़की थी और उसको टर्मिनल इलनेस हुआ था। इसका मतलब है वो लड़की बच नहीं पाएगी। और सडनली क्या होता है, पोएट की नज़र खिड़की से बाहर एक रेड व्हीलबैरो के ऊपर पड़ती है। और क्योंकि पोएट उस टाइम इतना सीरियस थे, इसीलिए उन्होंने जो कुछ भी देखा वो इमेज उनके दिमाग में बैठ गया और उन्होंने वो सब इमेजेस को एक पोएम के फॉर्म में लिखा जो कि आज हम पढ़ रहे हैं। ये जो पोएम है इसको बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट वेज में इंटरप्रीट किया जा सकता है। तो ज़्यादा देर ना करते हुए let's start the poem. The red wheelbarrow. यहाँ पे व्हीलबैरो का मतलब है एक पहिए वाला ठेला और रेड का मतलब है लाल। तो टाइटल का मतलब हुआ एक लाल कलर का एक पहिए वाला ठेला। अभी जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हो, इसको बोलते हैं red wheelbarrow. So much depends upon a red wheelbarrow glazed with rain water besides the white chickens. So much depends upon, बहुत ही ज़्यादा डिपेंडेंट है किसके ऊपर? अ रेड व्हीलबैरो, एक रेड व्हीलबैरो के ऊपर, जो कि ग्लेज्ड विथ रेन वाटर, मतलब रेन वाटर में जो चमक रहा है, ग्लेज कर रहा है। इसका मतलब कोई है जो एक रेड व्हीलबैरो के ऊपर बहुत ही ज़्यादा डिपेंडेंट है और वो रेड व्हीलबैरो के ऊपर रेन वाटर्स लगे हुए हैं और वो ग्लेज कर रहे हैं। बिसाइड the white chickens, और उसके बगल में, उसके साइड में कुछ वाइट चिकन्स हैं।
तो दोस्तों, हमने ये सब जो पढ़ा इससे ये मतलब निकलता है कि ये किसी फार्मर का हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे चिकन्स और व्हील बैरोज की बात की गई है। और ऐसा भी लग रहा है कि ये सब व्यूज़ उस फार्मर के घर के पीछे का भी हो सकता है, किसी पोल्ट्री सेट के साइड में, क्योंकि यहाँ पे कुछ वाइट चिकन्स के बारे में भी बताया गया है। और वो जो व्हील बैरो है जो कि रेन वाटर्स में ग्लेज कर रहा था, वो ऐसा लग रहा है कि बारिश के बाद सनराइज़ का सीन है। पानी कब चमकता है? जब उसके ऊपर धूप पड़ती है। तो यहाँ पे जो वो रेड व्हील बैरो है उसके ऊपर जो रेन ड्रॉप्स लगे हुए थे उसके ऊपर जब धूप पड़ी तो वो चमक रहा था। तो देखिए, एक व्हील बैरो को हम लोग इतने केयरफुली तो नहीं रखते, वो हमारे घर के किसी कोने में पड़ा रहता है। पर यहाँ पे ये बताया गया है कि सो मच डिपेंड्स अपॉन, मतलब कोई है जो इस पर बहुत ही ज़्यादा डिपेंडेंट है। तो इससे हम ये एक इंटरप्रिट कर सकते हैं कि ये सब जो बताया गया है किसी फार्मर के बारे में बताया गया है। और यहाँ पे और एक चीज़ भी इम्पॉर्टेंट है, जो कलर्स इस पोएम में यूज़ किया गया है, मतलब कि रेड, ब्लू और वाइट, वो कलर्स रिप्रेजेंट करते हैं अमेरिकन कलर्स को। तो जैसा कि हमें पता है, हमारे पोएट जो है वो एक अमेरिकन मॉडर्निस्ट पोएट है, तो उनके पोएम में ये अमेरिकन स्टाइल दिख रहा है। तो यहाँ पे जो कलर्स के बारे में बताया गया है वो डिफरेंट डिफरेंट सिम्बॉल्स को रिप्रेजेंट करते हैं और पोएट ने इस कलर्स के थ्रू अमेरिकन वैल्यूज़ को यहाँ पे पोर्ट्रे किया है। तो दोस्तों, अब चलिए इस पोएम के मोरल को जानते हैं। तो जैसा कि हमने पढ़ा कि ये जो व्हील बैरो है किसी कोने में पड़ा हुआ है और उसके ऊपर रेनड्रॉप्स है, उसके साइड में चिकन्स हैं। इससे हमें ये पता चलता है कि उस व्हील बैरो का कोई इतना ख्याल नहीं रख रहा है और ये पानी लगने के वजह से और ठीक से उसे साफ़ ना करने की वजह से ये बहुत ही जल्दी रस्ट हो जाएगा और ख़राब हो जाएगा। तो इस व्हील बैरो के थ्रू ये पोएम ये इंडिकेट करती है कि अगर हम अपने किसी अपने का ख्याल अच्छी तरीके से ना रखें, उसे जितना अटेंशन चाहिए उतना अटेंशन ना दें, तो हम भी उसे खो सकते हैं। तो दोस्तों, हमें इस पोएम से ये सीख मिलती है कि हमें हमारे अपनों के साथ व्हील बैरो जैसा ट्रीट नहीं करना चाहिए, सो that रिश्तों में मिठास बनी रहेगी और ये कभी रस्टी नहीं होगा। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। और आज की पोएम आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स में लिख के ज़रूर बताना। और अगर आप लोगों को आज की टॉपिक पसंद आई, do like and subscribe to my channel. Stay safe and thanks for watching.